राहूल गांधी हातरस में बोल रहे हैं क्योंकि यह गरीब परिवार हैं और मुश्किल का समयन के लिए तो कॉंपनसेशन जादा से जादा और मैं यूपी के चीफ मिनिस्ट्र से विंती करता हूं कि दिल खोल के कॉंपनसेशन करें राहूल गांधी आपने बड़ी बात मुआपजे की कही है दो लाग की बात नोंने कही है तो मुआपजा निश्ट्र तो कि जादा उनको मिलना चाहिए क्योंकि बहुत गरीब लोग है इस समय इनको जरूरत है अब आपने छे महीने बात दिया एक साल बात दिया डिले किया उ अधिर बात पूछते हो एक मार बोलने दो जवाब देता हूं और जवाब ख़तम निकरने देते हो तो आपने सवाब पूछा है तो जिसमें सवाल पूछा है उसकी इसदफिए तो क्या था सवाल यह था कि मुआपजे की अधा जल्दी से जल्दी देना चाहिए और जितना जिदना दो यह सकता है दिल खोल कर देना चाहेँ अब परीवार वालु कि बारे में परिवार के बारे में उनके बच्चों कि बारे में माता के बारे में कैसे थे प्रशासन की कमी है, उन्होंने कहा कि जो अर्रेंजमन्ट वहाँ पुलीस का होना चाहिए था, उन्हें हैं। बहुत दुख में हैं, शौक में हैं, तो ऐसी सिचुएशन में मैं मतलब उनकी जो स्थिति है, उनकी सिचुएशन है उसको समझने की खुशुश करता। तो राहूल गांधी को आपने सुना, उन्होंने साफ कहा कि दोश्यों पर सक्त कारवाई होनी चाहिए, प्रशासन की यहां पर घलती है, जब उन्होंने पीडित परिवार से बात की तो उन्होंने भी कहा कि पुलिस के इंतिजाम नहीं थे यहां पर, और साथी राहूल यह अभी एक मुएफ्जा इस वक्त पीडितों को मिलना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़ार दरकार इसी बात कियें हैं, कि उनका कॉम्पेन्सेशन पुरा मिलना चाहिए, उन्होंने अपीछ बी यूपी सरकार से कि कॉम्पेंसेशन को लेकर पूरा मुआवच बीडितों को मि ये उनकी अपील है हात्रस हाथसे पर दुख व्यक्त किया राहूल गांभी में